आइए ज्यामिति यानी कि ज्योमेट्री और आयतन यानी कि वॉल्यूम से संबंधित कुछ प्रश्न करें। यहाँ एक त्रिकोणीय प्रिज्म यानी कि ट्रायंगुलर प्रिज्म दर्शाया गया है। त्रिकोण की तरह दिखने वाली त्रिआयामी आकृतियाँ यानी कि थ्री डायमेंशनल फिगर्स दो तीन प्रकार की होती हैं। इस त्रिकोणीय प्रिज्म को देखकर ऐसा लगता है कि इसके दो फलकों यानी कि फेसेस पर त्रिकोण है और ये एक दूसरे से अलग हैं। ऐसा लगता है कि इनके बीच आयत या रेक्टेंगल्स हैं। दूसरे प्रकार की त्रिकोणीय त्रिआयामी आकृति पिरामिड जैसी लगती है। ये एक आयताकार पिरामिड है, क्योंकि इसका आधार या बेस इस तरह से आयताकार या चौकोर होता है। ऐसे त्रिकोणीय प्रिज्म भी होते हैं जिनमें प्रत्येक किनारे पर एक त्रिकोण या ट्रायंगल होता है, लेकिन ये एक त्रिकोणीय प्रिज्म है। चलिए अब प्रश्न पर ध्यान दीजिए। इस त्रिकोण के आधार यानी कि बेस बी का माप सात है, ऊंचाई यानी कि हाइट एच का माप तीन है और लंबाई यानी कि लेंथ एल का माप चार है और हमें इस प्रिज्म का आयतन यानी कि वॉल्यूम पता करना है। तो यह बताया गया है कि आधार का माप सात है, यानी कि यह माप सात है। त्रिकोण की ऊंचाई तीन है, यानी कि ये ऊंचाई एच तीन है और प्रिज्म की लंबाई चार है, यानी कि ये लंबाई चार है। तो आयतन यानी कि वॉल्यूम पता करने के लिए हम इस त्रिकोण का क्षेत्रफल यानी कि एरिया पता कर लेते हैं और उसके बाद इस क्षेत्रफल को इस लंबाई से गुणा करेंगे। तो त्रिकोण का क्षेत्रफल यानी कि एरिया पता करने का सूत्र या फॉर्मूला है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। इसलिए यह हो जाएगा एक बटा दो गुणा सात गुणा तीन और हम इसे गहराई से गुणा करेंगे। इसलिए अब यह हो जाएगा एक बटा दो गुणा सात गुणा तीन गुणा चार। हम इस गहराई को क्षेत्रफल से गुणा कर रहे हैं। तो हल करने पर एक बटा दो गुणा चार हुए दो दो गुणा तीन हुए छह और छह गुणा सात हुए बयालीस। और इसकी इकाई कोई घन इकाई होगी, जैसे कि अगर प्रश्न में बाकी माप सेंटीमीटर में हो तो इसका आयतन घन सेंटीमीटर में होगा। लेकिन इस प्रश्न में कोई इकाई नहीं दी गई है। आइए इसी तरह का एक और प्रश्न करें। यहाँ एक घन यानी कि क्यूब दिखाया गया है, जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई समान है, जिसे x बराबर तीन से प्रदर्शित किया गया है। इस घन का कुल आयतन यानी कि टोटल वॉल्यूम पता कीजिए।
तो प्रत्येक भुजा की लंबाई x है, जिसका मान तीन है। इसका मतलब है कि इस भुजा की लंबाई x बराबर तीन है। प्रत्येक भुजा की लंबाई x बराबर तीन है। यह प्रश्न त्रिकोणीय प्रिज्म वाले पिछले प्रश्न के ही समान है, बल्कि घन का आयतन पता करना उससे थोड़ा आसान है और हमें केवल इस सतह का क्षेत्रफल यानी कि एरिया पता करना है। इसे पता करना काफी आसान है। ये एक वर्ग यानी कि स्क्वायर है, इसलिए इसका क्षेत्रफल होगा आधार गुणा ऊंचाई यानी कि तीन गुणा तीन। तो इसका आयतन यानी कि वॉल्यूम है तीन गुणा तीन गुणा गहराई यानी कि तीन। तो तीन गुणा तीन गुणा तीन हुए सत्ताईस। या आप इसे घातांक यानी कि एक्सपोनेंट्स के रूप में भी लिख सकते हैं। ये हो जाएगा तीन की घात तीन। और इसलिए जब किसी संख्या की घात तीन हो तो यह कहा जाता है कि यह घन या cube है, क्योंकि घन का आयतन पता करने के लिए आप एक भुजा की लंबाई को तीन बार आपस में गुणा करते हैं, क्योंकि इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का माप समान होता है। तो इस प्रकार इस घन का आयतन यानी कि वॉल्यूम है सत्ताईस।